Welcome to our channel friends. Aaj ki video में हम जानेंगे कि interview में freshers और एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस्ड Civil Engineer को कौन से Questions पूछे जाते हैं। तो Friends, आप video को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा ताकि आप कोई भी पॉइंट मिस ना कर सके। तो Friends, अगर आप Civil Engineer हो और आप interview देने जा रहे हो तो आपको जनरली स्टार्टिंग में बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि आपका इंट्रोडक्शन, यानी आपका नेम, एजुकेशन, एड्रेस, फैमिली के बारे में पूछते हैं और बाद में आपको Civil Engineering के बारे में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं यह हम पूरे एक्सप्लेनेशन करके जानेंगे। तो पहला क्वेश्चन, तो पहला क्वेश्चन क्या है, what is full form of one B H K. तो क्या वन बी एच का, वन बी एच के का लॉन्ग फॉर्म क्या होता है? तो वन बी एच के का लॉन्ग फॉर्म होता है एक हॉल, एक किचन और एक बेडरूम। तो second question, volume of one cement bag, यानी कि एक सीमेंट बैग का बैग का वॉल्यूम कितना होता है? तो एक सीमेंट बैग, बैग का वॉल्यूम होता है zero point zero three four seven metre cube. अब third question, what is unit weight of R C C and P C C, यानी कि आर सी सी और पी सी सी का यूनिट वेट क्या होता है? तो आर सी सी का यूनिट वेट होता है 25 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब और पी सी सी का यूनिट वेट होता है 24 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। अब fourth question, what is unit weight of steel. तो unit weight of steel, steel का यूनिट वेट क्या होता है? तो स्टील का यूनिट वेट होता, होता है seven eight five zero K G per metre cube, यानी सात हज़ार आठ सौ पचास के जी पर मीटर क्यूब। अब fifth question, how to find the weight of steel bar, यानी कि हम स्टील बार का वेट कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो उसका फॉर्मूला है D square upon one sixty two, यानी डी यानी क्या होता है तो डायमीटर ऑफ बार, और इसका आंसर आता है के जी पर मीटर में आता है। हम्म, तो six question, what is the slope of staircase, यानी स्टेयरकेस का स्लोप कितना होना चाहिए? तो I S code के अनुसार स्टेयरकेस का स्लोप 24 डिग्री से 40 डिग्री के बीच में ही होना चाहिए। तो सेवन्थ क्वेश्चन, सेवन्थ क्वेश्चन क्या है? तो when we go for pile foundation, यानी पाइल फाउंडेशन का हम यूज़ कब करते हैं? तो pile foundation is adopted when the soil bearing capacity is less than 24 kilometre per metre cube, यानी हम साइट पर जिधर हमें फाउंडेशन करना है वहाँ की soil bearing capacity 24 kilometre per metre cube से कम होगी तो हम वहाँ पाइल फाउंडेशन का यूज़ करते हैं। तो एट्थ क्वेश्चन क्या है? तो what is the least cover for the slab beam column and footing, यानी कि स्लैब बीम कॉलम फुटिंग का लीस्ट कवर कितना होना चाहिए? तो स्लैब का कवर होना चाहिए बीस एम एम, बीम का कवर होना चाहिए ट्वेंटी फाइव एम एम और कॉलम का कवर होना चाहिए फोर्टी एम एम और फुटिंग का कवर होना चाहिए फिफ्टी एम एम।
तो नाइन्थ क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन क्या है? What is the name of the machine which is used for compression test, यानी कंप्रेशन टेस्ट करने के लिए कौन सी मशीन यूज करते हैं? तो उसका आंसर है यूटीएम मशीन, यानी कि यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन। अब eleventh question, how many days you can use cement from the manufacturing date, यानी कि आप मैन्युफैक्चरिंग डेट से सीमेंट कब तक यूज़ कर सकते हो, कितने दिनों दिनों तक यूज़ कर सकते हो? तो उसका आंसर आता है थ्री मंथ्स, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग डेट से हम थ्री मंथ तक सीमेंट यूज़ कर सकते हैं। तो eleventh question, what is the ratio of M twenty, तो एम ट्वेंटी का रेशियो क्या होता है? तो one S two one point five S two three, यानी one part of cement, one point five part of sand और थ्री पार्ट ऑफ एग्रीगेट। तो twelfth question, what is the ratio of M twenty five, तो एम ट्वेंटी फाइव कंक्रीट का रेशियो क्या होता है? तो one S two one S two two, यानी कि one part of cement, one part of sand और टू पार्ट ऑफ एग्रीगेट। अब thirteenth question, what is the full form of D P R, यानी कि डी पी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? तो डी पी आर का फुल फॉर्म होता है डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट। तो अब fourteenth question, compressive strength of brick, यानी कि ब्रिक की कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ क्या होती है? तो फर्स्ट क्लास ब्रिक की कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है 105 K G per centimetre cube. Second class brick की कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है 70 K G per centimetre cube और फाइन ब्रिक की कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है 125 K G per centimetre cube. Fifteenth question, initial setting time of cement, यानी कि सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम कितना होता है? तो थर्टी मिनट होता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने इतने क्वेश्चन देख लिए। अगली वीडियो में इसके आग, इसके आगे के भी क्वेश्चंस हम लेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही नए वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।